नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 10 अक्टूबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Supreme Court से B.Ed अभ्यर्थियों को मिला झटका, बिहार सरकार ने वापस ली अर्जी। गांधी संग्रहालय में 28 अक्टूबर से लगेगा पुस्तक मेला। नौकरी पाने के लिए युवाओं के पास सुनहरा मौका। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव 2023 तारीखों का हुआ ऐलान। शुभमन गिल की हेल्थ को लेकर बीसीसीआई ने दिया बड़ा अपडेट। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के द्वारा विभिन्न ब्रांच के तहत एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ट्रेनी के लिए कुल चार सौ पंचानवे पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करने के इच्छुक हैं वो आधिकारिक वेबसाइट careers dot N T P C dot C O dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 20 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से न्यूनतम पैंसठ प्रतिशत अंकों के साथ पद संबंधित ब्रांच से बीई बीटेक चार वर्षीय इंजीनियरिंग डिग्री होनी चाहिए। एससी एसटी वर्ग के कैंडिडेट के लिए पचपन प्रतिशत अंक निर्धारित किए गए हैं। वहीं आवेदक इससे जुड़ी अधिक जानकारी जुटाने हेतु अधिसूचना देखें। मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना के तहत ऐसे करे दान। यदि आप भिक्षुकों को दान देने के इच्छुक हैं तो यह दान उन्हें सीधे न देकर मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना के तहत भिक्षुक सहायता कोष, जिसका बचत खाता संख्या तीन पाँच तीन तीन सात दो शून्य दो शून्य चार दो पर दान दे। ऐसे में सरकार के द्वारा कोष में प्राप्त दान की राशि को भिक्षुकों के कल्याण एवं पुनर्वास पर व्यय किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत भिक्षुकों का आधार कार्ड बनवाना, बैंक खाता खुलवाना, आय एवं विभिन्न प्रमाण पत्र दिलवाना तथा विभिन्न योजनाओं का लाभ दिलवाने का कार्य किया जा रहा है। वहीं इसके अलावा दिव्यांग भिक्षुओं का दिव्यांग प्रमाण पत्र बनवाना, वृद्ध तथा दिव्यांग पेंशन का लाभ दिलवाना, अतिवृद्ध, बीमार एवं मानसिक रूप से विक्षिप्त महिला एवं पुरुष भिक्षुकों का भिक्षुक पुनर्वास गृह में रखकर भोजन, वस्त्र, चिकित्सा, परामर्श, मनोरंजन एवं कानूनी सलाह उपलब्ध करवाना भी किया जाता है। वहीं स्वरोजगार के लिए दस हजार तक आर्थिक सहायता देना, कौशल प्रशिक्षण एवं नियोजन, उत्पाद समूह से जोड़कर सामूहिक रूप से सामग्री का उत्पादन एवं बाजार में बिक्री तथा लाभ का आपस में वितरण करवाने का काम किया जा रहा है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर संपर्क किया जा सकता है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे सुरेंद्र झा सुमन के बारे में। सुरेंद्र झा सुमन का जन्म आज ही के दिन 1910 में हुआ था। इन्हें सुमन जी या आचार्य सुरेंद्र झा सुमन भी कहा जाता है। एक मैथिली कवि, लेखक, प्रकाशक, संपादक और विधानसभा और संसद के निर्वाचित सदस्य थे। उन्हें प्रकाशक, संपादक, पत्रकार, सामाजिक और सांस्कृतिक सुधारक और मिथिला संस्कृति के प्रवर्तक के रूप में भी उनकी भूमिका के लिए जाना जाता है। उन्होंने मैथिली में लगभग 40 पुस्तकें लिखी और मैथिली, संस्कृत और हिंदी में विभिन्न प्रकाशनों और पुस्तकों के संपादक भी रहे। उन्होंने अपने राज्य में विभिन्न क्षमताओं में विभिन्न साहित्यिक और शैक्षणिक संस्थानों के शासी निकायों में सेवा की। उन्हें उन्नीस सौ इकहत्तर में पयस्विनी के लिए और उन्नीस सौ पंचानवे में अनुवाद रविंद्र नाटकावली खंड के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। साहित्य अकादमी पुरस्कार के अलावा उन्नीस सौ इक्यासी में मैथिली अकादमी patna ने उन्हें विद्यापति पुरस्कार से सम्मानित किया। वह साहित्य अकादमी में मैथिली प्रतिनिधि और उसके मैथिली सलाहकार बोर्ड के सदस्य थे। वे अखिल भारतीय मैथिली साहित्य परिषद के अध्यक्ष थे। वे वैदेही समिति दरभंगा से भी जुड़े थे। Supreme Court से B.Ed अभ्यर्थियों को मिला झटका, बिहार सरकार ने वापस ली अर्जी। बिहार शिक्षक भर्ती मामले Supreme Court ने B.Ed अभ्यर्थियों को झटका देते हुए इस मामले को दूसरी बेंच को ट्रांसफर कर दिया है। B.Ed अभ्यर्थियों को कोई राहत नहीं मिली है। देश की सबसे बड़ी अदालत ने patna हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगाने से मना कर दिया। इसके बाद बिहार सरकार ने अपनी अर्जी वापस ले ली है। शिक्षक भर्ती में B.Ed डिग्री वाले अभ्यर्थियों को शामिल करने को लेकर अभ्यर्थी सर्वोच्च न्यायालय पहुंचे हैं। बता दें कि बाईस सितंबर को patna हाईकोर्ट के द्वारा बिहार सरकार की दलील को खारिज करते हुए कहा गया था कि Supreme Court के द्वारा लिया गया फैसला बिहार में भी लागू होगा, जिसके बाद बिहार सरकार की ओर से इसी फैसले के आधार पर Supreme Court में एसएलपी दायर करवाई गई थी। बिहार सरकार का कहना है कि B.Ed पास अभ्यर्थियों को भी प्राइमरी टीचर के पद पर नियुक्ति करने की अनुमति दी जाए। वहीं दूसरी ओर बीपीएससी की ओर से भी यह साफ कर दिया गया है कि डीएलएड पास अभ्यर्थियों का ही परिणाम जारी किया जाएगा। जनता के दरबार में CM Nitish ने छिहत्तर लोगों की सुनी समस्याएं। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जनता के दरबार कार्यक्रम में विभिन्न विभागों से जुड़े कुल छिहत्तर लोगों की समस्याएं सुनी गई और उनका निवारण किया गया। बता दें कि पहला फरियादी CM Nitish के पास madhubani जिले से पहुंचा था, जिसने कहा कि उसके पिताजी की मृत्यु के बाद उनके द्वारा लिए गए बैंक ऋण नहीं लौटा पाने के कारण बैंक द्वारा उन्हें काफी प्रताड़ित किया जा रहा। वहीं jamui जिले से आए दूसरे फरियादी ने कहा कि बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना अंतर्गत मिलने वाली राशि की द्वितीय किस्त उसे नहीं मिल पाई है, कृपया कर मुझे वह राशि उपलब्ध करवाएं। तीसरे फरियादी ने कहा कि दिव्यांगजनों को मिलने वाली बैटरी चालित ट्राईसाइकिल मुझे उपलब्ध कराई जाए ताकि मुझे सहूलियत हो सके। बेगूसराय जिला से आए नागेश्वर रजक ने शिकायत करते हुए कहा कि मर्डर केस में अभियुक्तों के साथ साठगांठ कर पुलिस पदाधिकारी द्वारा केस उठाने के संबंध में मुझ पर दबाव बनाया जा रहा, कृपया कर मुझे पुलिस से न्यायपूर्ण सहयोग दिलाया जाए। kishanganj जिला से आए एक हुए फरियादी ने कहा कि मैं आर्थिक रूप से अक्षम व्यक्ति हूं, हृदय की बीमारी से इलाज हेतु मुझे आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जाए। इसी तरह CM Nitish के द्वारा कई और मामलों को सुना गया और उससे संबंधित विभाग को समुचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया। स्नातक पास छात्राओं को इसी माह मिलेंगे पचास पचास हजार रुपए। अगर आप भी उन छात्राओं में से हैं जिन्होंने मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के लिए आवेदन किया था लेकिन अब तक उनका भुगतान नहीं किया गया है, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि स्नातक उत्तीर्ण राज्य की पच्चीस हजार छात्राओं को इसी माह प्रोत्साहन राशि के रूप में पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए की निकासी जल्द से जल्द करने की कोशिश की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस के बीच स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण छात्राओं को पचास पचास हजार रुपए की राशि भुगतान को लेकर पोर्टल पर तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक आवेदन मांगे गए थे, जिसके बाद अब तक कुल इक्यावन हजार पाँच।
पाँच सौ ग्यारह छात्राओं के द्वारा ही आवेदन दिए गए हैं, जबकि विभाग के अनुसार करीब एक लाख आठ हजार स्नातक उत्तीर्ण छात्राएं ऐसी थी जिनके द्वारा आवेदन नहीं किया गया था। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव 2023 तारीखों का हुआ ऐलान। बीते दिन चुनाव आयोग के आयुक्त राजीव कुमार के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव 2023 की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है, जिसके तहत मिजोरम में 7 नवंबर को चुनाव होंगे तो वहीं मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को चुनाव होंगे। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में दो चरणों में 7 और 17 नवंबर को मतदान किए जाएंगे। वहीं तेलंगाना में 30 नवंबर को मतदान होगी तो वहीं राजस्थान में 23 नवंबर को वोटिंग होगी। इसके अलावा सभी राज्यों की गिनती 3 दिसंबर को की जाएगी। बता दें कि मुख्य चुनाव आयुक्त के द्वारा बताया गया कि वोटर लिस्ट में बदलाव बीएलओ या फिर वेबसाइट पर जाकर 17 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक करवाया जा सकता है। वहीं इन पांच राज्यों में एक दशमलव सात सात लाख पोलिंग बूथ बनाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि सत्रह हजार सात सौ चौंतीस मॉडल मतदान केंद्र होंगे। छह सौ इक्कीस मतदान केंद्रों का प्रबंधन पीडब्ल्यूडी के द्वारा किया जाएगा तो वहीं आठ हजार एक सौ बिरानवे मतदान केंद्रों का प्रबंधन महिलाओं द्वारा संभाला जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन पांच राज्यों में छह सौ उन्यासी विधानसभा सीटें हैं। बिहार शिक्षा विभाग विद्यालय से वंचित बच्चों को करेंगी चिन्हित। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग कार्यालय की टीम के द्वारा अब बिहार से स्कूल में वंचित बच्चों को चिन्हित किया जाएगा और साथ ही अब मतदाता सूची की मदद से इनका सर्वे भी किया जाना है। बता दें कि एचएम के द्वारा सर्वेक्षण की रणनीति तैयार की जाएगी। वहीं राज्य में अब स्कूलों से वंचित बच्चों का नामांकन कराकर इन्हें सापेक्ष दक्षता दिलाई जाएगी। इस संबंध में डीईओ अनिल कुमार को राज्य परियोजना निदेशक बी कार्तिकेय धनजी के द्वारा पत्र भेजकर कार्रवाई को लेकर निर्देश दे दिया गया है। इस बारे में जिला शिक्षा पदाधिकारी अनिल कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि स्कूल के बच्चों का सर्वे कराकर उन्हें शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ा जाएगा। यही इस सर्वे कार्य की प्राथमिकता है। बता दें कि यह सर्वे 25 अक्टूबर तक होने वाली है। इसके लिए विभाग की ओर से कैलेंडर भी तैयार किए गए हैं। नौकरी पाने के लिए युवाओं के पास सुनहरा मौका। अगर आप बेरोजगार हैं तो आपके पास रोजगार पाने का सुनहरा मौका है। बता दें कि राज्य के सभी जिलों के तकनीकी एवं गैर तकनीकी क्षेत्र में योग्यता रखने वाले आवेदकों के लिए निजी क्षेत्र में रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए राज्य के कई जिलों में रोजगार कैंप का आयोजन किया जा रहा है। ऐसे में इसमें भाग लेने के इच्छुक युवा अपना निबंधन एनसीएस पोर्टल www.ncs.gov.in पर जरूर करवा ले। वहीं इसमें भाग लेने वाले सभी अभ्यर्थियों को निबंधन प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो, बायोडाटा और सभी पत्र की मूल कॉपी जरूरी है। बता दें कि जिन जिलों में जॉब कैंप का आयोजन किया जाना है उनमें 11 अक्टूबर को khagaria में, 13 अक्टूबर को muzaffarpur में, 16 अक्टूबर को samastipur में, 18 अक्टूबर को गोपालगंज में और 20 अक्टूबर को siwan में जॉब कैंप लगाया जाएगा। बता दें कि जॉब कैंप का आयोजन सुबह साढ़े दस बजे से लेकर शाम चार बजे तक किया जाएगा। वहीं से जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए संबंधित जिला के नियोजन कार्यालय से संपर्क किया जा सकता है।
गोपालगंज में बीस लाख पैंसठ हजार नकद बरामद, patna जंक्शन पर 25 किलो चांदी बरामद। बिहार के गोपालगंज के कुचायकोट थाना क्षेत्र के बघूज मोड़ पर वाहन जांच के दौरान पुलिस के द्वारा एक पिकअप से बीस लाख पैंसठ हजार रुपए नकद बरामद किए गए हैं और साथ ही तीन लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है। बता दें कि पुलिस के अनुसार पिकअप कटया की ओर से जा रहा था। वहीं जब पिकअप पर सवार लोगों से पूछताछ की गई तो उन्होंने बताया कि वे गोपालगंज जा रहे हैं, जिसके बाद शक होने पर पुलिस के द्वारा छापेमारी कर बीस लाख पैंसठ हजार रुपए नकद बरामद किए गए। कुचायकोट थानाध्यक्ष साक्षी राय के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि पूछताछ में तीनों लोगों के द्वारा संतोषजनक जवाब नहीं दिया गया और न रुपए को लेकर लीगल कागजात प्रस्तुत किए गए, जिसके बाद रुपए को जब्त कर तीनों से पूछताछ की जा रही है। इनकम टैक्स की टीम से संपर्क किया गया है और आगे की कार्यवाही की जा रही। वहीं दूसरा मामला patna जंक्शन का है, जहां प्लेटफॉर्म संख्या सात पर करी कोटा patna एक्सप्रेस से चांदी से निर्मित पायल सैकड़ों की संख्या में ब्लू कलर के पॉलिथीन में लपेटा हुआ बरामद किया गया है, जिसका कुल वजन 25 किलो इकतालीस ग्राम बताया जा रहा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे कष्टहरणी घाट के बारे में। तीर्थ यात्रियों, संतों और भक्तों के लिए स्वर्ग रहा है और एक जगह जो उनमें से अधिकांश को आकर्षित करती है। गंगा नदी में एक स्नान स्थल है जिसे कष्टहरणी घाट कहा जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ है स्नान की जगह जो सभी दर्द को उजागर करती है। ऐसा माना जाता है कि जो इस घाट में डुबकी लगा लेता है वह शारीरिक पीड़ा से सांत्वना और इलाज प्राप्त करता है। धार्मिक रूप से इसे बहुत महत्व मिला है क्योंकि इसका उत्तरी प्रवाह है जिसे उत्तर वाहिनी गंगा कहा जाता है। तीर्थस्थल होने के नाते यह माना जाता है कि सीता से शादी करने के बाद मिथिला से अयोध्या की वापसी यात्रा पर श्री रामचंद्र ने खुद को थकान से राहत देने के लिए इस पानी में डुबकी लगाई थी। यह भी जगह है कि लोग सुबह और शाम को सूर्योदय और सूर्यास्त की शानदार झलक देखने के लिए यात्रा करना पसंद करते हैं। muzaffarpur में पुलिस के द्वारा नहर में शव फेंके जाने के मामले पर एडीजी जेएस गंगवार का बयान। muzaffarpur फेकुली में पुलिस कर्मियों के द्वारा एक शव को राष्ट्रीय राजमार्ग से नदी में बहाने वाला वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा था। वहीं अब इस वीडियो पर एडीजी जेएस गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि हमने वह वीडियो देखा है, यह पूरी तरह से पुलिसकर्मियों का अमानवीय व्यवहार है। इस मामले की जांच की जा रही है और इसे गंभीरता से लिया गया है। उन्होंने कहा कि पुलिस चालक को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है और अन्य दो और पुलिसकर्मियों को जो इस वीडियो में देखे जा रहे हैं उनके ड्यूटी पर रोक लगा दी गई है। वहीं फिलहाल वाहन और शव की पहचान नहीं हो पाई है, लेकिन हमने शव बरामद कर लिया है और उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। आनंद विहार से patna गया के लिए चलेगी पूजा स्पेशल ट्रेन। त्योहार का सीजन शुरू होने वाला है, ऐसे में ट्रेनों में होने वाली यात्रियों की भीड़ को देखते हुए रेलवे के द्वारा दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल से बिहार की राजधानी patna और गया के लिए तीन जोड़ी पूजा स्पेशल सुपरफास्ट ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जाने वाला है, जिसके तहत गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच पाँच सुपरफास्ट patna से आनंद विहार के लिए तेईस नवंबर से लेकर दस दिसंबर तक हर गुरुवार और रविवार को चलेगी। वहीं वापसी में गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच छह सुपरफास्ट आनंद विहार चौबीस नवंबर से लेकर ग्यारह दिसंबर तक शुक्रवार व सोमवार को चलेगी। इसके अलावा गाड़ी संख्या शून्य दो तीन नौ एक सुपरफास्ट पच्चीस नवंबर से नौ दिसंबर तक हर शनिवार को patna से आनंद विहार के लिए चलेगी और वापसी में गाड़ी संख्या शून्य दो तीन नौ दो सुपरफास्ट प्रत्येक रविवार को छब्बीस नवंबर से दस दिसंबर तक आनंद विहार से patna के लिए चलेगी। गाड़ी संख्या शून्य तीन छह तीन पाँच सुपरफास्ट बीस नवंबर से आठ दिसंबर तक गया से हर सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को आनंद विहार के लिए चलेगी और वापसी में गाड़ी संख्या शून्य तीन छह तीन छह सुपरफास्ट इक्कीस नवंबर से नौ दिसंबर तक हर मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को आनंद विहार से गया के लिए चलेगी। प्रदेश के तापमान में होगी बढ़ोतरी। पूरे देश के साथ ही प्रदेश से भी मानसून की विदाई हो रही है। बिहार में भी प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश दर्ज की गई, जिसके कारण तापमान में कमी देखी गई। हालांकि इन दिनों प्रदेश के तापमान में बढ़ोतरी देखी जा रही है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार दक्षिण पश्चिम मानसून पूर्वी उत्तर प्रदेश, पूर्वी मध्य प्रदेश के शेष हिस्सा, बिहार का कुछ हिस्सा, झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और उत्तरी आंतरिक कर्नाटक, महाराष्ट्र के अधिकांश भाग से मानसून की विदाई हो रही है। वहीं एक ट्रफ लाइन रेखा उप हिमालयी पश्चिम बंगाल से गंगीय पश्चिम बंगाल होते हुए उत्तरी ओडिशा तक फैली हुई है। हालांकि इस दौरान मौसम विभाग ने बारिश की चेतावनी से साफ इनकार किया है। इस दौरान मौसम शुष्क बना रहेगा। विभाग की माने तो 10 अक्टूबर तक प्रदेश से मानसून की विदाई हो जाएगी। मानसून की विदाई के साथ ही प्रदेश में ठंड की शुरुआत हो जाएगी। गांधी संग्रहालय में 28 अक्टूबर से लगेगा पुस्तक मेला। अगर आप भी पुस्तक पढ़ने के शौकीन हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि मेला आयोजक सुनील कुमार सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 28 अक्टूबर को साहित्य दर्पण के तत्वावधान में गांधी संग्रहालय में पुस्तक मेला का आयोजन किया जा रहा है, जो कि 8 नवंबर तक चलने वाला है। बता दें कि इस मेले में देश के कई प्रतिष्ठित प्रकाशक एवं वितरक कंपनी सहभागिता की स्वीकृति दे चुके हैं। मालूम हो कि इस पुस्तक मेले में सस्ता साहित्य मंडल, प्रकाशन संस्थान, वाग्देवी प्रकाशन, सेतु प्रकाशन, सृजन साहित्य दर्पण, पीएम पब्लिकेशन, वातायन, Jagriti publication, Uphaar Prakashan, Islamic book centre, Patna book centre, Maktaba, Islamic trust व मैथिली, भोजपुरी, बांग्ला इत्यादि के भी प्रकाशक शामिल होंगे। मेले में बच्चे, छात्र, बुजुर्ग सभी के लिए किताबें मिल जाएंगी। बिहार शिक्षक भर्ती से विषयवार तरीके से इतने शिक्षकों की होगी नियुक्ति। बहुत जल्दी बिहार में होने वाली उनहत्तर हजार छह सौ बानवे शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा अधियाचना भेजी जाएगी। वहीं महालेखाकार को भेजी गई रिपोर्ट के मुताबिक उनहत्तर हजार छह सौ बिरानवे नवसृजित पदों में कक्षा छह से आठ तक के शिक्षकों के इकतीस हजार नौ सौ बिरासी पद है, तो वहीं कक्षा नौ से दस तक के शिक्षकों के अठारह हजार आठ सौ अस्सी पद और कक्षा ग्यारह से बारह तक के शिक्षकों के अठारह हजार आठ सौ तीस पद है, जिसमें से कक्षा नौ से दस तक में हिंदी में तीन हजार चार सौ तेईस, विज्ञान में दो हजार तीन सौ बीस, गणित में दो हजार दो सौ छह, सामाजिक विज्ञान में एक हजार नौ सौ बाईस, संस्कृत में एक हजार आठ सौ छप्पन, उर्दू में एक हजार दो सौ उन्नीस, संगीत में एक हजार अड़सठ, शारीरिक शिक्षा में पाँच सौ छप्पन, ललित कला में दो सौ चौरासी, मैथिली में अस्सी, फारसी में उनचास, बांग्ला में छब्बीस और अरबी में पंद्रह और नृत्य में तीन सौ इक्यानवे पद हैं। इसी प्रकार कक्षा ग्यारह से बारह में अंग्रेजी में एक हजार नौ सौ इकहत्तर, भौतिकी में एक हजार नौ सौ उन्नीस, रसायन विज्ञान में एक हजार आठ सौ संतावन, गणित में एक हजार छह सौ इक्यावन, हिंदी में एक हज़ार एक सौ उनहत्तर, मनोविज्ञान में एक हज़ार एक सौ चौदह, समाजशास्त्र में आठ सौ तेईस, इतिहास में छह सौ इक्यानवे, राजनीति शास्त्र में पाँच सौ चौरानवे, संगीत में पाँच सौ बेरासी, गृह विज्ञान विषय में पाँच सौ पाँच, वनस्पति शास्त्र में पाँच सौ इकसठ, जंतु विज्ञान में चार सौ, उर्दू में तीन सौ तैंतीस, अर्थशास्त्र में एक सौ अड़सठ, भूगोल में पाँच सौ एक, दर्शन शास्त्र में एक सौ आठ, कंप्यूटर विज्ञान में एक सौ बहत्तर, बांग्ला में सात, अरबी में चौदह, भोजपुरी में दो, मैथिली में एक सौ पचपन, पाली में चार, फारसी में इक्कीस, संस्कृत में एक सौ छियासी, ईपीएस में तीन सौ तिरसठ, बिजनेस स्टडीज में तिरानवे एवं लेखाशास्त्र में एक सौ बासठ पद हैं। लग्जरी कार से शराब के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। बता दें कि ताजा मामला बिहार के nawada के रजौली थाना क्षेत्र के चितरकोली पंचायत के समेकित जांच चौकी का है, जहाँ से उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा वाहन जांच के दौरान एक लग्जरी कार से विभिन्न विदेशी ब्रांड के सात सौ पचास एम एल के बहत्तर बोतल बरामद किए गए हैं और साथ ही दो तस्करों की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान रोहित कुमार व मुरारी कुमार के रूप में की गई है। वहीं दोनों तस्करों से पूछताछ के बाद उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी एसआई पिंटू कुमार के द्वारा दी गई है। पांच राज्यों में चुनावों के ऐलान के बाद आरजेडी और जेडीयू का दावा। बीते दिन चुनाव आयोग के द्वारा पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीख की घोषणा कर दी गई है। वहीं तारीख की घोषणा के बाद आरजेडी और जेडीयू की ओर से चुनाव में इंडिया गठबंधन की जीत को लेकर दावा किया गया है। जेडीयू प्रवक्ता हेमराज राम के द्वारा दावा करते हुए कहा गया है कि इन पांच राज्यों में कर्नाटक की तरह ही रिजल्ट आएगा। पांचों राज्यों में इंडिया गठबंधन के ही लोग आगे आएंगे। वहीं आरजेडी प्रवक्ता एजाज अहमद के द्वारा कहा गया है कि मध्य प्रदेश में बीजेपी की पोल खुल चुकी है, वहां पर उन्हें उम्मीदवार नहीं मिल रहा, केंद्रीय मंत्री और सांसद को उम्मीदवार बनाया जा रहा। इससे आप समझ लीजिए कि मध्य प्रदेश में बीजेपी का क्या हाल है, राजस्थान में क्या हाल है। वहां जो स्थानीय नेता हैं उन्हें बीजेपी के बड़े नेता तवज्जो नहीं दे रहे। यही कारण है कि राजस्थान में भी बीजेपी दो फाड़ में बढ़ गई है और वहां भी उन्हें हार का मुंह देखना पड़ेगा। जीतन राम मांझी ने सुधाकर सिंह की दिमागी हालत को लेकर दिया बड़ा बयान। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा बिहार के पूर्व कृषि मंत्री और आरजेडी विधायक सुधाकर सिंह के विवादित बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि जनतंत्र में अलोकतांत्रिक व्यवहार नहीं होना चाहिए, अलोकतांत्रिक तरीके से विरोध करना अधिकार है। उन्होंने कहा कि सुधाकर सिंह का दिमागी हालत ठीक नहीं है। हमें भी मालूम है कि नीतीश कुमार के राज में पदाधिकारी बेलगाम हो गए हैं। जब हम उनके साथ में थे तो कहते थे कि पदाधिकारी मंत्री या विधायक की बातों को नहीं सुनते, सिर्फ आपकी बातों को सुनते हैं। इन्हीं कारण से घूसखोरी बढ़ी है और लोग असहाय महसूस कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि किसी के मुंह पर थूक दो, जूता का माला पहना दो, ऐसी बातें कभी नहीं आई, यह ओछी बातें हैं।
शुभमन गिल की हेल्थ को लेकर बीसीसीआई ने दिया बड़ा अपडेट। बीसीसीआई के द्वारा शुभमन गिल के हेल्थ को लेकर एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर एक बड़ा अपडेट दिया गया है। बोर्ड ने बताया है कि गिल अभी पूरी तरह से ठीक नहीं है और वो चेन्नई में ही रुकेंगे। गिल चेन्नई में मेडिकल टीम की निगरानी में रहेंगे। इसके साथ ही शुभमन गिल ग्यारह अक्टूबर को अफगानिस्तान के खिलाफ होने वाले मैच को भी मिस करेंगे। बता दें कि बोर्ड का कहना है कि शुभमन गिल बीते दिन यानी कि नौ अक्टूबर को टीम इंडिया के लिए चेन्नई से दिल्ली रवाना नहीं हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शुभमन गिल विश्व कप 2023 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाले मैच से पहले ही डेंगू की चपेट में आ गए थे। ऐसे में अब देखना यह है कि शुभमन गिल 14 अक्टूबर को भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले मैच में खेलने के लिए मैदान पर उतरेंगे या नहीं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। वाराणसी में मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में प्रथम अखिल भारतीय हिंदी सम्मेलन का आयोजन 1910 में किया गया। रोहिणी खादिलकर राष्ट्रीय चेस प्रतियोगिता जीतने वाली प्रथम महिला उन्नीस सौ अठहत्तर में बनी। भारत ने विश्व कैरम प्रतियोगिता का टीम खिताब उन्नीस सौ इक्यानवे को जीता। दूसरा हुगली पुल विद्यासागर सेतु उन्नीस सौ बानवे में खोला। भारत ने इजरायल रूस के साथ एक्वाक्स निर्माण के लिए 2003 में समझौता किया। निजी क्षेत्र के सबसे बड़े बैंक आईसीआईसीआई बैंक के शेयरों में 2008 को भारी गिरावट दर्ज की गई। भारत के कैलाश सत्यार्थी को नोबेल पुरस्कार की घोषणा 2014 में की गई। भारत के प्रारंभिक कम्युनिस्ट नेताओं में से एक श्रीपाद अमृत डांगे का जन्म अठारह सौ निन्यानवे में हुआ। भारतीय उपन्यासकार आर के नारायण का जन्म उन्नीस सौ छह में हुआ। बॉलीवुड अभिनेत्री रेखा का जन्म उन्नीस सौ चौवन में हुआ। भारत के प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी बलबीर सिंह का जन्म उन्नीस सौ चौबीस में हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध आलोचक डॉक्टर रामविलास शर्मा का जन्म उन्नीस सौ बारह में हुआ। कन्नड़ भाषा के विख्यात साहित्यकार के शिवराम कारंत का जन्म उन्नीस सौ दो में हुआ। उन्नीस सौ तीस के दशक की प्रसिद्ध अभिनेत्री रूबी मेयर्स का निधन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ। पद्म भूषण गजल सम्राट जगजीत सिंह के मुंबई के लीलावती अस्पताल में दो हज़ार ग्यारह को निधन हुआ। दक्षिण भारतीय सिनेमा की मशहूर हास्य अभिनेत्री मनोरमा का निधन दो हज़ार पंद्रह में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे पीएम मुद्रा योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे पीएम मुद्रा योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर प्रसारित एक वायरल संदेश में पीएम मुद्रा योजना के तहत बीस लाख पचपन हजार रुपए का ऋण देने का दावा किया जा रहा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि मैसेज फर्जी है, ऐसे किसी भी संदिग्ध लिंक पर कभी भी क्लिक न करें। अपने बैंकिंग व्यक्तिगत विवरण साझा करने के लिए पूछे जाने वाले ईमेल एसएमएस का जवाब न दे। गूगल सर्च में आई अपनी निजी जानकारी ऐसे करें डिलीट। अगर आपके बारे में भी गूगल सर्च में आपकी निजी जानकारी आती है और आप इसे गूगल सर्च से हटाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे, जिससे कि आप गूगल से अपनी निजी जानकारी को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। बता दें कि गूगल ने हाल ही में यूजर्स के लिए रिजल्ट अबाउट यू की सुविधा शुरू की गई है। इस फीचर्स को यूजर्स की निजी जानकारी को गूगल से हटाने के लिए डिजाइन किया गया है। इस फीचर्स की मदद से आप खुद अपनी पर्सनल जानकारी को हटा सकते हैं। आपको बता दें कि इसके लिए गूगल सपोर्ट पेज पर जाना है, फिर उसे यूआरएल का उल्लेख करते हुए फॉर्म को भरना है जिसे आप सर्च रिजल्ट से हटाना चाहते हैं। आप एक साथ कई सारे यूआरएल भी इस फॉर्म में ऐड कर सकते हैं। इसके बाद गूगल इन पेज को वेरीफाई करेगा और आपकी दी गई जानकारी सही होने पर उसे बंद कर दिया जाएगा। हालांकि इस प्रोसेस में थोड़ा समय लग सकता है। वहीं दूसरा तरीका यह है कि आप सीधे उस पेज पर जाकर जानकारी हटाने की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको यूआरएल के आगे की तीन बिंदुओं पर क्लिक करना है और फिर अबाउट दिस रिजल्ट पेज पर जाना है। यहाँ से रिमूव रिजल्ट ऑप्शन पर क्लिक कर दे। इसके बाद पेज को रिमूव करने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। देश में हर दिन बिकती है बासठ हजार से ज्यादा गाड़ियां। Federation of automobile dealers association के द्वारा सितंबर 2023 में फैक्ट्री से डिस्पैच होने वाली गाड़ियों की डिटेल शेयर करते हुए यह जानकारी दी गई है कि मौजूदा डेटा के हिसाब से अभी देश में हर दिन बासठ हजार से ज्यादा गाड़ियां बिक रही हैं। वहीं पिछले साल के मुकाबले में इस साल सितंबर में गाड़ियों की टोटल सेल में बीस दशमलव तीन छह प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। बता दें कि पिछले साल सितंबर में देश के अंदर टोटल पंद्रह लाख तिरसठ हजार सात सौ पैंतीस गाड़ियां बिकी थी, जो इस साल बढ़कर अठारह लाख बिरासी हजार इकहत्तर गाड़ियां हो गई हैं। वहीं इनमें से सत्तर प्रतिशत गाड़ियां दो टू व्हीलर्स है। बता दें कि सितंबर 2023 में पूरे देश में तेरह लाख बारह हजार एक सौ एक टू व्हीलर्स बिकी है। वहीं पैसेंजर व्हीलर्स की सेल सिर्फ तीन लाख बत्तीस हजार दो सौ अड़तालीस हुई है। मेडिकल की तीसरी सूची पर दाखिला इस दिन से। मेडिकल पीजी के लिए तीसरी मेधा सूची के तहत बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा तीसरी मेधा सूची के तहत नामांकन की प्रक्रिया 12 अक्टूबर से शुरू हो रही है। वहीं इससे पहले बीसीई सीईबी के द्वारा नामांकन के लिए तीसरे राउंड का चॉइस फिलिंग करवा रहा था, जिसका अंतिम तारीख 9 अक्टूबर तक निर्धारित किया गया था। वहीं रिजल्ट का आवंटन 11 अक्टूबर को जारी किया जाएगा। फिर नामांकन 12 से 13 अक्टूबर तक लेना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके तहत पीजी में एमडीएस, एमडी, एमएस, पीजीडी और डीएनबी के 350 सीटों पर नामांकन लिया जाएगा। मालूम हो कि नीट पीजी में नामांकन करवाने के लिए जीरो क्वालिफाइंग करवाने के बाद चॉइस फिलिंग व रजिस्ट्रेशन का मौका दिया गया था। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में जियो मार्ट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? Option A Mahendra Singh Dhoni, option B Sachin Tendulkar, option C Virat Kohli, option D Yuvraj Singh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए महेंद्र सिंह धोनी। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य के याक चुरपी को जीआई टैग मिला है? Option A Madhya Pradesh, option B Uttar Pradesh, option C Himachal Pradesh, option D Arunachal Pradesh.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। अगला सवाल, सिख गुरुओं में निम्न में से किसने सर्वप्रथम बिहार का भ्रमण किया? Option A Guru Arjan Dev, option B Guru Nanak Dev, option C Guru Tegh Bahadur, option D Guru Gobind Singh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गुरु नानक देव। अगला सवाल, patna कलम निम्न में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए पत्रकारिता से, ऑप्शन बी चित्रकला से, ऑप्शन सी संगीत से, ऑप्शन डी निम्न में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चित्रकला से। अगला सवाल, गया शहर किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन ए सोन नदी, ऑप्शन बी फल्गु नदी, ऑप्शन सी गंडक नदी, ऑप्शन डी कोसी नदी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फल्गु नदी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, अनवर करीम खान, सलीम अंसारी, नीतीश सिंघनी, मोहम्मद फहीम, राजा कुमार, श्वेता रॉय, सम्राट संजन यादव, सदुल्लाह पलवी, रंजीत कुमार झा, राजेश कुमार यादव, विक्रम कुमार, दीपेंद्र कुमार, पवन सिंह, कृष्ण कुमार यादव, आयुषी रानी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, अगर पुस्तकों में आपकी दिलचस्पी है तो आप किस तरह की पुस्तकें पढ़ना पसंद करते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।